इस वीडियो में हम दो एस्टीमेल सेलेक्ट टैग के बारे में जानेंगे एस्टीमेल टेलेक्स टैग का यूज होता है एक ड्रॉप टाउन बनाने में और लिस्ट बॉक्स बनाने में हम लोग ने एक ऐस्टीमेल आपन किया नेटबीज के अंदर में और यहां पे हम सेलेक्ट का टैग्र के देखेंगे कि यह कैसे काम करता है कि सवेख्ट सेलेक्ट टैग स्टार्ट किया गया और सेलेक्ट है close किया गया इसके अंदर में आके हम दो बनाते हैं options तो लिखेंगे option option का value देना होता है जो server पर submit होके जाएगा value equal to one और यहां पर हम लिखेंगे January हम लोग अचली months का एक drop down बना रहे है value equal to one and January इस तरह से करके हम दो 12 तक इसको complete करेंगे drop down or list box same तरीके से बनता है इसमें सिर्फ size का difference होता है अगर size 1 दे दी आ जाए तो एक drop down बनता है जो click करने पर open out होता है otherwise एक list box बनता है जिसमें जितना size हम दिये रहे थे उतना 11 स्पाइड फॉन विजबल रहते हैं अभी हमनों पहुंचे हैं अप्रेल तरक में जो डॉब्डाउन का यूज होता है डेटो पर बनाने देने में किसी कंट्री के स्टेट्स का लिस्ट दिखाने के लिए किसी स्टेट के अंदर के सिटीज दिखाने के लिए ट्रेंग्स की लिस्ट जिससे हम लोग बना रहे हैं list of months list of years इस तरह से कई जगर पे यूज होता है क्यां एक रिए उजवर को टारी करने देने से यह बेटर होता है कि मिस्टेक्स होने के चांस्स कतम हो जाते हैं श्वो कि दो और एक लेग् делать कुछ पूरा अगस्ट लिखते कि अब इसके बाद हम लोग इसको रेंग करके रोम में देखेंगे क्रोम ब्राउजर है यह टाइब बन कर दिया यह देखें जन्वरी से लेके दिसेंबर तक के मंस का एक ड्रॉपडाउन बन गया है इसको इसली देखा जा सकता है इसमें से किसी एक मंथ को यूजर सेलेक्ट कर सकता है अब देखेंगे कुछ इसमें चेंजिस करके सबसे पहले हम लोगा ने साइज इक्वल टू फॉर दिया अब यह लिस्ट वाक्स बन जाएगा जिसमें एक साथ चार एलेमेंट्स विजिबल रहे हैं कि स्कॉल बार आएके अब पर नीचे किये जा सकते हैं अब यह गुटिबल देने से युजर को लिस्ट बॉक्स थे या डॉप डॉन में मर्टिफल सेलेक्शिंस करने की फैसलीटी मिल जाती है यह या तो कंट्रोल प्रेस करके कर सकते हैं या तो शिफ्ट से सिफ्ट एक इनले सेलेक्शन ओता है कंट्रोल से हम कहीं पे भी जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं नेक्स देखेंगे हम आप्शन ग्रूप का फैसलीटी है आप्शन ग्रूप से हम आप्शन को अलग अलग ग्रूप में डाल सकते हैं माले जिए के साल का हम फॉर्स क्वार्टर बनाना सकते हैं जिसमें साल के पहले तीन महीने दिखा दे हैं तो हमने एक अप्टzahl कॉर्टर बनाया फ़र्स gorgeous रेखल में लिखाएटढ़ फॉर्स क्वार्टर लेबल स्क्रीन पहर दिखाए देगा औरत ग्रूप फॉर्स कलोस किय देखते हैं second quarter के दिये, यह हुआ second quarter, इसका लेबल लगा दिये, इसको next 3 महीने के बाद बन कर दिये, यह देखे, ऐसे ही जितनी जरूरत हो, हम लोग option groups बना सकते हैं, option group drop down पे भी काम करना चाहिए, size हटा के वह आपस drop down पे चलते हैं, फिर एक बड़ चेक करते हैं, यह अभी भी काम कर रहा है, यह वीडियो यह ही खतम होता है, इसके बाद हम दो देखेंगे कि कैसे list box पे drop down पे CSS लगा,